दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान के चिकित्सा विभाग की स्वास्थ्य मित्रों की भर्ती के बारे में पूरी की पूरी जानकारी। दोस्तों, कौन व्यक्ति इसमें आवेदन कर सकता है, क्या इसमें आपको वेतन मिलेगा, किस तरीके की ये वैकेंसी रहेगी, किस तरीके का इसका जॉब प्रोफाइल रहेगा, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंतर्गत हम देने वाले हैं। तो दोस्तों, ये राजस्थान सरकार के चिकित्सा विभाग का ऑफिशियल प्रेस नोट है, जिसमें स्वास्थ्य मित्रों का जो चयन है वो किया जाना है। तो दोस्तों, 17 दिसंबर 2019 से ये एक जीके का सवाल भी आप देख सकते हैं कि निरोगी राजस्थान जो आपका अभियान है कब से शुरू हुआ। तो देखिए, यहाँ पर 17 दिसंबर 2019 से निरोगी राजस्थान अभियान का शुभारंभ किया गया है और दोस्तों उसी के अंतर्गत ये स्वास्थ्य मित्रों की जो भर्ती है वो की जाएगी। तो ये जानकारी है, आपको याद होना चाहिए कि निरोगी राजस्थान अभियान कब से स्टार्ट हुआ। ठीक है दोस्तों, अब देखिए क्या इसकी चयन प्रक्रिया रहेगी, आवेदन पत्र कैसा होगा, किस तरीके से आवेदन करना होगा। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों, आपका प्रदेश की जनता के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए जन जागरूकता अभियान चलाने की आवश्यकता है और इसी के मद्देनज़र निरोगी राजस्थान अभियान ये स्टार्ट किया गया है। तो देखिए यहाँ पर निरोगी राजस्थान के तहत काफ़ी सारी जो बीमारियाँ हैं, टीकाकरण हैं, उनके लिए ये कार्यक्रम चलाया गया है। और इसमें देखिए, निरोगी राजस्थान अभियान के तहत राज्य के ग्रामीण क्षेत्र में प्रत्येक राजस्व ग्राम व शहरी क्षेत्र में प्रत्येक शहरी जनता क्लिनिक के क्षेत्र से स्वेच्छा से काम करने वाले, दोस्तों प्रत्येक गांव से या शहर से दो व्यक्तियों का चयन किया जाएगा ये स्वास्थ्य मित्र के रूप में। ठीक है, ये स्वास्थ्य मित्र एक गांव से दो व्यक्ति लिए जाएंगे, जिसमें एक महिला होगी, एक पुरुष होगा। और शहरों में भी यही कंडीशन इसकी रहने वाली है। तो तकरीबन 80 से बयासी हज़ार जो स्वास्थ्य मित्र पूरे राजस्थान से बनाए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये है पूरा का पूरा इसमें अपडेट। अब देखिए दोस्तों, चयन प्रक्रिया क्या रहेगी। तो जिला स्तर पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी की अध्यक्षता में समिति का गठन कर स्वास्थ्य मित्रों का चयन किया जाएगा। वह विज्ञापन स्थानीय समाचार पत्रों में भी प्रकाशित किया जाएगा। तो दोस्तों, बहुत सारे जिलों ने स्वास्थ्य मित्र का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया है, तो आप अगर इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आवेदन पत्र आपको संबंधित ब्लॉक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय में जमा किए जाएंगे। यानी कि दोस्तों, जो आपके तहसील लेवल पर जो पी सी एस सी है, बड़ी सी एस सी है, उसमें ये फॉर्म भरने हैं और जिला स्तर से इसका विज्ञापन निकलेगा। ठीक है, और काफ़ी जिलों ने इसका निकाल भी दिया है। ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी खंड स्तर पर प्राप्त आवेदन पत्रों की जांच करके जिला चिकित्सा अधिकारी कार्यालय में जमा कराएंगे। यानी कि आपको तहसील लेवल पर ही जो बड़ी अस्पताल है उसमें ये फॉर्म जमा कराना है और वहाँ से ये उनके द्वारा मुख्य चिकित्सा जिला स्वास्थ्य अधिकारी को भेज दिए जाएंगे। अब दोस्तों इसमें मापदंड क्या-क्या हैं, योग्यता क्या-क्या है, तो देखिए इसमें स्वास्थ्य मित्र बनने के लिए आपको उसी गांव का, उसी शहर का, उसी मोहल्ले का निवासी होना आवश्यक है। आयु सीमा 40 से 60 वर्ष के मध्य होनी चाहिए आप लोगों की। अब इसमें क्या दिया गया है कि सामाजिक सामुदायिक संगठन के सदस्य को प्राथमिकता इसमें दी जाएगी। परिवार के नियो-, नियोजन के सिद्धांत को अपनाने वाला हो, ठीक है, खुद किसी भी नशे को न करता हो, यानी कि बुरी आदतें नहीं है, अपने दुर्व्यसनों से दूर रहने वाला हो, नेतृत्व और संचार कम्युनिकेशन में कुशलता हो, ठीक है, ये, ये इसमें चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। स्वास्थ्य मित्र की भूमिका और दायित्व यानी कि काम क्या रहेगा दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए काम इनका रहने वाला है गांव में नियमित गृह संपर्क कर निरोगी राजस्थान का प्रचार प्रसार करना, यानी जो अभियान चलाई गया इसके बारे में ग्रामवासियों को बताना। इसके अलावा दोस्तों समुदाय व व्यक्तिगत सदस्यों को लघु चलचित्र द्वारा निरोगी राजस्थान के 10 मुख्य क्षेत्रों की जानकारी देना, समुदाय को अंग दान के लिए यानी कि जो अंग डोनेट किए जाते हैं उनके लिए प्रेरित करना, समुदाय आधारित समूह के साथ जुड़ना, वी एच एन सी को सक्रिय करना, ठीक है। तो वी आउटरीच गतिविधियों जैसे एम सी एच एन दिवस, सास बहू सम्मेलन, किशोर किशोरी स्वास्थ्य दिवस तथा माँ कार्यक्रम में भागीदारी इनके लिए प्रेरित करना होगा दोस्तों। यहाँ पर ये कार्य है और जो भी टैबलेट्स वगैरह वितरित होंगे उनमें भी सहयोग देना होगा। पूरे दिन के कार्य की जानकारी मोबाइल ऐप पर आपको देनी होगी कि आपने पूरे दिन में क्या काम किया है। और जो झोला छाप डॉक्टर हैं जो गांव में रहते हैं अमूमन, और इनकी भी जानकारी देना कि यहाँ पे इस गांव में झोला छाप डॉक्टर भी कार्य कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर होने वाली मासिक बैठक यानी जो पीएचसी पे जो बैठक होती है उसकी बैठक में भी भाग लेना होगा स्वास्थ्य मित्र को, ठीक है। आपातकाल स्थिति में दोस्तों जो 108 नंबर की जो एम्बुलेंस सुविधा है, 104 जननी सुरक्षा योजना है, उसकी सुविधा उपलब्ध कराने में सहायता करना, ये इस तरीके के कार्य रहेंगे। 8 से 10 कार्य इसमें मेन रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों देखिए प्रशिक्षण, तो यहाँ पर आपको एक दिवसीय प्रशिक्षण दिया जाएगा, उसमें ये, ये चीज़ें आपको समझाई जाएंगी। निरोगी राजस्थान परिचय, उद्देश्य, भूमिका, उनका क्या कार्य रहेगा ये बताया जाएगा। स्वास्थ्य मित्र किट का वितरण, तो आपको इसमें दोस्तों किट भी मिलेगी एक, इसमें आपको एक बैग दिया जाएगा निरोगी राजस्थान, ठीक है। एक स्वास्थ्य मित्र की आपको बुक दी जाएगी, ठीक है। आपका एक आइडेंटिटी कार्ड भी बनेगा, आईडी भी बनाई जाएगी आप लोगों की। इसके अलावा स्वास्थ्य मित्र का एक आपको बैज भी दिया जाएगा। इसके अलावा एक माह का गृह कार्य भी आपको दिया जाएगा। अभियान के पूर्णतः पूर्ण नियमित आकलन व रिपोर्टिंग, ठीक है। अब दोस्तों इसमें सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि इसमें पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, ग्राम सभा का सदस्य बनाया जाना प्रस्तावित है, ग्राम स्वास्थ्य व स्वच्छता पोषण समिति का सदस्य बनाया जाना प्रस्तावित है, ठीक है। एसडीएमसी का भी आपको सदस्य बनाया जा सकता है, ठीक है। पीएससी ब्लॉक जिला स्तर बैठक में मान्यता और प्रशंसा पत्र भी आपको मिल सकती है। राष्ट्रीय दिवस, जो भी अपने नेशनल जो दिवस हैं उन पर आपको अगर आप अच्छा काम करते हैं तो आपको पुरस्कार भी दिया जा सकता है। इसके अलावा सक्रिय स्वास्थ्य मित्रों को ओपन स्कूल द्वारा उच्च शिक्षा का अवसर उपलब्ध करवाना, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, कम पढ़े लिखे हैं, तो आप अगर स्वास्थ्य मित्र बन गए तो ओपन जो इस स्कूलेज हैं, जैसे राजस्थान ओपन स्कूल है, उससे आपको आगे की पढ़ाई भी करवाई जाएगी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ इसमें है कि सेक्टर स्तर की बैठक में भाग लेने हेतु एक सौ पचास रुपये प्रति स्वास्थ्य मित्र का यात्रा भत्ता। जो सेक्टर स्तर की जो मीटिंग होगी दोस्तों, बैठक होगी, उसमें आपको एक सौ पचास रुपये का यानी कि किराया भाड़ा भी दिया जाएगा, ठीक है। और आपको जो मोबाइल ऐप आप चलाएंगे यानी कि रिचार्ज की सुविधा भी आपको इसमें मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों इसमें कोई भी पेमेंट यहाँ पर नहीं मिलेगा। यानी कहने का मतलब ये है कि दोस्तों इसमें आपको स्वेच्छा से आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग अवैतनिक बिना पैसों के कार्य करना पड़ेगा। और जो चीज़ें मिल सकती हैं वो आपको ये हैं, ठीक है। आपको ग्राम सभा का सदस्य बनाया जा सकता है और आपको एसडीएमसी स्कूल में जो कमेटी हो तो उसका भी सदस्य बनाया जा सकता है। आपको इनाम दिया जा सकता है अगर अच्छा कार्य करते हैं। आपको अगर आप पढ़ना चाहते हैं, स्वास्थ्य मित्र हैं, कम पढ़े लिखे हैं, तो आप आगे की शिक्षा कर सकते हैं, ओपन स्कूल से पढ़ सकते हैं, ठीक है। और आपको मोबाइल रिचार्ज की सुविधा भी मिलेगी, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका है, देखिए यहाँ पर सीधा का सीधा यहाँ पे कहा गया है, एक पुरुष एक महिला का चयन किया जाएगा। जो व्यक्ति सीमित परिवार की अवधारणा रखते हों, किसी प्रकार का नशा नहीं करते उनको, ठीक है। बिना वेतन के आपको इसमें कार्य करना होगा। चयनित स्वास्थ्य मित्रों को किसी प्रकार का वेतन नहीं दिया जाएगा। स्वास्थ्य मित्र के चयन उपरांत निम्न निम्न परिलाभ नियमानुसार दिए जा सकेंगे, ठीक है। बैठक का यहाँ पर आपको भत्ता वगैरह मिलेगा, मोबाइल रिचार्ज की सुविधा मिलेगी। और दोस्तों ये आपका आवेदन पत्र है, ठीक है, कार्यालय और ये स्वास्थ्य मित्र का आवेदन पत्र, इसमें आपको नाम, गांव, पता सब कुछ इसमें दिया गया है, वो आपको बता देना है, ठीक है। और बहुत सारे जो ज़िले हैं, ज़िले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी हैं, उन्होंने इस वैकेंसी का विज्ञापन भी दोस्तों जारी कर दिया है। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक तरीके की एक सामाजिक सेवा आप समझ सकते हैं सरकार की नज़रों में। वैसे दोस्तों इस तरीके से नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन अब गवर्नमेंट की क्या इसके पीछे मंशा है, क्या नीयत है, क्या ये इस तरीके से सफल हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन अगर आप इच्छुक हैं समाज सेवा के रूप में कार्य करने के रूप में, तो इसमें आवेदन आप लोग कर सकते हैं। आवेदन के लिए दोस्तों इसमें योग्यता नहीं दी गई है, सिर्फ आप में होना चाहिए कि आप किसी भी प्रकार का नशा नहीं करते हो, आपका परिवार सीमित हो, आपके सिद्धांत अच्छे हों, ठीक है, आपका आचरण अच्छा हो। इसके अलावा आपकी 40 से 60 वर्ष के मध्य एज होनी चाहिए, ठीक है। तो ये फॉर्म इनके निकल चुके हैं, ठीक है, और 15 मार्च तक इनका चयन किया जाना है। तो आप लोग आवेदन कर दें। अगर इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।